हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू राजें स्कॉलर टिटोरियल आज मैं आपको नुमेरिकल सॉलीशन ऑफ ओडिनरी डिफ्रेंशियल एक्वेशन ऑफ फर्स्ट और फर्स्ट डिग्री कसम कराने वाला हूं इस चैप्टर में हम लोग नुमेरिकली सॉलीशन कैसे निकाला जाता है क कोई भी डिफ्रेंशियल एक्वेशन का जो कि जिसका फर्स्ट और ऑफ फर्स्ट डिग्री का होगा वह कैसे सॉल करना है वह मैं आपको सिखाने वाला हूं यह सब्सक्राइब इस चैप्टर में डिफ्रेंट डिफ्रेंट तरीके हैं सॉल करने के लिए जैसे कि टेलर ऒूर्स डिफ्रेंट डिफ्रेंट कया वह समझाने के लिए पहले में उसका एक सम लेता हूं और उससे सॉल करते क्याकिसे सल्थे है उसको मैं आपको समझाता हूं और solve करके भी दिखाता हूं ओके फ्रेंड्स देखिए यह हमारे सामने example है अगर using Taylor series to find a solution of dy by dx is equal to one plus xy y y add zero is equal to zero y देखिए यह हमारा initial value है जब हमारा x का value zero रहेगा थो हमारा y का value भी करेगा zero रहेगा और हमें किसका solution निकालना है हमें Taylor series methods use करके हमारे हमें value निकालना है कब जब हमारा x का value क्या रहेगा 0.2 रहेगा और हमारा h क्या है h का मतलब होता है increment increment मतलब छोटा सा increment जैसे कि पहले क्या h का value क्या रहेगा 0 0.1 अगर उस value को decrease कर देंगे 0.1 से तो क्या हो जाएगा 0.2 हो जाएगा तो देखिए यहां पर क्या है हमारा 0.2 है और h का value क्या है 0.1 है तो हमारा initial जो हमारा x का value होता वो 0 होता जब हम लोग कोई भी समका कोई number का addition करते हैं तो initially हम लोग 0 रखते हैं 0 plus कोई number करते हैं अगर हम लोग 0 plus h का value करेंगे तो 0.1 हो जाएगा तो 0.1 पर हमारा x का value रहेगा तो हमारा Y का value के आएगा हमें 1 ढूडना है और हमारा value और ढूडना है अगर हम लोग 0.1 को अगर increase कर दिया 0.1 से एक्स का value क्या जाएगा 0.2 हो जाएगा तो अब 0.2 पे हमें value निकालना है इससे हमें पता चलता है कि कितना sum का कितना निकालना है हमें कितने solution मिलेंगे इस sum में कितने हमें solution मिलेंगे इसे correct कब तक करना है fourth decimal places बोला है मतलब हमें y fourth time मतलब fifth time हमें निकालना है क्योंकि initially y zero y one y two y three y four y five तक निकालना है क्यों क्योंकि fourth बोला है fourth decimal places तक चीए fourth decimal तक चीए तो हमें fourth तक solve करना पड़ेगा चलिए इसका solution स्टार्ट करते है solution हमारा सबसे पहले initial value लेते है initial value हमें क्या दिया है हमारे पास क्या क्या है पहले वह हम लोग लिखते हैं d y by dx is equals to one plus xy दिया है जिसे हम लोग इसे भी इस तरह से लिख सकते हैं y dash is equals to one plus xy y dash means first differential first order differential equation क्योंकि हमारा chapter का नाम है first order first degree तो देखिए इसका first order है first degree है इसका हमें solution निकलना है यह हमारा यह दिया है और y y for zero is equals to zero जब देखिए हमारा x का value अगर हमारा zero रहेगा तो हमारा y का value क्या रहेगा जिरो रहेगा अगर यह इस तरह से भी दिया जा सकता है x का value यहाँ पर y दिखिए हमारा इस form में हमें सा लिखा रहता है x इस form में लिखा रह जाता है तो अगर यह यहाँ पर one right equals to zero तो हमें समझना है हमारा यह x initial value है initial means x zero x zero मतब initially हम लोग zero इसलिए indicate नहीं करते कि यहाँ पर zero दिया है क्योंकि यह initial value है starting value है इसलिए हम पर zero लिखते है y zero का value क्या हो गया zero initial हमारा value हो गया अगर यह हमारा इस तरह से होता तो हम लोग क्या लिखते है x zero one और y zero is equals to zero जब हमारा x zero value हो यह-था तब हमारा y zero value क्यों मिला हम Web0 इसी तरीके से तो चलिए हमें अगे solve करते हैं हमें जैसे कि ए मुद्धा टेलर टेलर सरीरीस से solve कर रहे हैं टेलर स्रिuks काформule क्या बेर्द्रा आपकों एस्था सिरई चलिए एक जैसा ही है जब चाहे तब solve कर सकते हैं और यह एक easy method है लोग इसे कभी छोड़ते नहीं है एक्जाम में अगर आया युनिवर्सिटी की पेपर में तो यह attend जरूर करते हैं चलिए देखिए हमारा क्या है y' का value चलिए हमें पहले formula बता देता हूं Taylor series का Taylor series का formula y is equals to x y0 y0 plus x into y0 dash upon one factorial देखिए इस तरह से लिखा जाता है x square y0 double dash upon two factorial x3 upon three factorial into y0 third order इसी तरीके से यह increment होता रहता है इसी तरह से increment करते रहेंगे हमें y0 निकालना है y0 dash निकालना है इस तरह से हमें तो देखिए सबसे पहले हमारे पास क्या है हमारे पास y0 है देखिए y0 का value क्या है 0 है y01 का value क्या है अगर देखिए यह हमारा solution है अगर इसी को 0 करना र करेंगे इसका जो solution आएगा इसका value substitute करके जो solution आएगा तो हमारा क्या हो जाएगा वाई zero dash का solution हो जाएगा इसी तरीके से हमें इसे सब का solution निकालना है और हमें आगे solve करना है फिर उसके बाद आगे क्या करना है मैं आपको बताने वाला हूँ चलिए सबसे पहले हम लोग तोड़ते हैं फॉर्थ और बोला है तो मतलब हमें यह कहां तक find करना है कि फॉर्थ करेक्ट फॉर्थ डेसिमल तक हमें क्या है जिरो एक्स जिरो यहां पर करते हैं अगर हमें ने क्या पड़ेगा एक्स जीरो वाइज़ियो पूट करना पड़ेगा लेकिन हमारे देखे जब हमारा initial value तो हमारा initial value जो हमारे given data में क्या था X 0 पर हमें क्या था 0 था यτέ य़ 0 पर भी हमारा y का value क्या था 0 था चलिए तब हम लोग क्या काम करता है substitute करते हैं यह 0 हो जाएगा यह 0 हो जाएगा तो हमें value का मिलेगा 1 मिलेगा चलिए y2 double dash find करते है y2 double dash इसको मतलब यह first order differentiation है इसे second order differentiation करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा इसे throughout differentiate करना पड़ेगा इसे differentiate करेंगे with respect to x चलिए यहाँ पर देखिए x का value अगर 1 करेंगे क्योंकि यह constant है constant का differentiation क्या होता है 0 होता है अब यहाँ पर देखिए x into y है हम हमारा u into v के form में है तो चलिए हम differentiate करते हैं पहले x को ऐसे ही रखते है y को differentiate करेंगे तो क्या मिलेगा हमें y dash मिलेगा क्योंकि y का differentiation 1 होता है और फिर dy by dx हम लोग फिर से लिखते हैं क्योंकि वह एक independent variable है वह जो किसी को पर dependent नहीं है मतलब independent variable हमारा देखिए हमारा जैसे question है वेखिएंगे तो इसमें देखिए हमारा की है independent variable independent variable हमारा x और y हमारा डिपेंट बैयिपल है हई का value य का हम गेंई होता है अगर हमारा x का value change हो तो इसी लिए हम लोगों इसे बोलते हैं यह हमारा क्या हो गया dependent variable हो गया, इसलिए dependent variable के लिए हम लोग फिर से y dash लिखते हैं, यह हो गया हमारा x into y x into y का differentiation कर दिए, अभी y को ऐसे रखने x का differentiation करते हैं, x का differentiation करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, 1 मिलेगा, चलिए y 0 double dash लिखते हैं, x क्या हो घाएगा, x0, y0, y0 का value क्या था हमारे पास 0 था x0 का value initially हमारे पास क्या था x0 का 0 y0 कभी 0 और y0' का value हमें क्या मिला 1 मिला तो 0 into 1 क्या होता है 0 plus 0 0 हो जाता है तो y triple dash find करते हैं third order differentiation करते हैं third order differentiation करेंगे तो इसका हम तब u into v यहाँ पर फिर से लगेगा इसका अगर u into v करेंगे तो हमें क्या मिलेगा x को देखें अभी हम लोग u into v कर रहे है x को ऐसे रखना है y' को अगर differentiation करेंगे तो क्या हो जाएगा first order से इसका second order differentiation हो जाएगा plus y' को अभी ऐसे रखेंगे x को differentiate करेंगे x को differentiation करेंगे तो क्या मिलेगा हमें 1 मिलेगा इसलिए हम लोग नहीं लिखते हैं य को अगर differentiation करेंगे तो क्या हो जाएगा y' इसे हम लोग simple form में लिखते हैं y double dash plus 2y' y0 triple dash x0 y0 double dash plus 2y0 dash y0 y0 dash का value क्या हमी तर्म फिर्स्ट रॉल डिफ्रेंशेशन का इसका y0 पर क्या मिला value 1 मिला 1 into 2 क्या होता है 2 value होता है जैसा कि हमारा initial value में देखे होंगे x0 का value क्या है हमारा 0 है अगर 0 की सिक्साद multiply होगा तो 0 आएगा 0 plus 2 into 1 2 हो जाता है हमारा y0 triple dash का value क्या मिला 2 मिला है y fourth order differentiation इसका fourth order differentiation चलिए करते हैं x को अभी हम फिर से रखते है u into v फिर से follow होगा x into y triple dash plus y double dash into x का differentiation करेंगे तो क्या मिलेगा one मिलेगा plus two into y dash का differentiation करेंगे तो y double dash हो जाएगा इसे फिर से simple form में लिखते है y triple dash plus देखिए two plus one three y double dash y zero निकालते है y zero fourth order का y zero अगर zero value रहा x का value अगर zero रहा तो क्या करते है x value मतब complete हमारा x zero y zero सब के जब भी आपको ऐसे समय ले तो हमेशा क्या काम कर देना है zero रख देना है जहां पर भी जो भी value रहेगा उसका value zero कर देना है एड मतलब initial value पर उसका original value fourth order उसका क्या आएगा initial value क्या था हमारा zero पर था ना initial value हम दो zero से indicate कर रहे है उसे indicate कर रहे है चलिए x zero का value क्या था zero था y zero double dash का value क्या था zero था zero की सिखसाद multiply होगा और zero की सिखसाद multiply होगा तो हमें answer भी zero मिलेगा तो चलिए fourth order तक करते हैं fourth order हो गया है अभी fifth order करते हैं तो चलिए इसे fifth fifth order अगर differentiation करेंगे तो क्या होगा एक्स इंटू y fourth plus y four y three three है ना चलिए देखिए मैंने पहले x को ऐसे रखा इसका differentiation क्या अभी फिर से इसको ऐसे रख रहा हूं x को differentiation कर रहा हूं x का differentiation one होता है plus three y double dash को differentiation करते हैं y triple dash हो जाता है इसको किस तरह से लिखा जा सकता है y fourth plus four y triple dash y zero five पर हमारा x zero जब रहेगा y zero fourth order रहेगा plus four y zero third order रहेगा तो हमें इसका solution क्या मिलेगा x zero value zero था इसलिए हमारा complete zero हो गया y zero third क्या था हमारा value two था four to the eight हमारा ये eight मिल गया है जितना हमें जैसे कि हमने formula मैंने बताया था हमें मिल गया है अब इस सभी value को substitute करना है तो हमारा क्या हो जाएगा y zero का value क्या है zero इसलिए से नहीं लिखेंगे y zero dash का value क्या है y zero dash का value हमें क्या मिला है one मिला है one into x is equals to x और one का factorial क्या होता है one into one क्या होता है 1 होता है इसलिए हम लोग कुछ नहीं लिखेंगे 1 इसके नीचे 1 ही है plus x0 y0 का क्या value है y0 double dash का value देखिए यहां पर क्या मिला है 0 मिला है तो किसी के साथ 0 होगा 0 हो जाएगा इसलिए यह भी eliminate हो जाएगा निकल जाएगा x3 divided by 3 factorial y3 y0 third पर हमें क्या value मिला था 2 value मिला था चलिए आप 2 से multiply करते हैं plus fourth order जैसे की देखिए fourth order zero था अभी fifth order के पास जाना है fifth order रहेगा तो क्या हो रहेगा x raised to five upon five factorial into हमें क्या मिला है it मिला है देखिए कि हमारा हो गया अभी इसे हम लोग simplify करते हैं इसे कैसे लिखा जासकता है x यह zero हो गया इसलिए यह निकल गया three three factorial को क्या लिखा जासकता है three factorial को हम लोग लिखते है three into two into one तो देखिए two देखिए three into two into one two से two cancel हो जाएगा सिर्फ नीचे three बचाएगा क्या जाएगा x cube upon 33 into one हो जाएगा one plus eight को five factorial को क्या लिखा जा सकता है five into four into three into two into one यह लिखा जासकता है और यह eight है eight को क्या लिखा जासकता है four into two देखिए four से four cancel हो 2 से 2 cancel हो गया कि यह क्या बचा 5 रिजा 15 बचा है X raised to 5 upon 15 plus डश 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 यह series ऐसे लिए continue होता जाएगा लेकिन हमें कितना हमें answer कितने points तक चीए थे fourth decimal तक चीए थे तो यहां से हमें किया तक मिल जाएंगे fourth decimal तक value मिल जाएंगे हमें किसका value चीए जैसा कि मैंने बोला था जब हमें लोग solve करेंगी तो H का value क्या है 0.1 है जब हमारा X increment है 0 initial यह हमारा X होगा X का initial value क्या था हमारा initial value 0 था अगर 0 को H से increase करेंगे तो क्या हो जाएगा 0 plus 0.1 हो जाएगा तो क्या हो जाएगा 0.1 X का X 0 है क्या हो जाएगा हमारा X 0 का value हमारा हो जाएगा जब हमारा X का value 0.1 हो जाएगा तब हमारा Y का value क्या होगा उसे हम लोग ढूटते हैं जब देखिए हमें क्या करना है X की जब हमें क्या substitute करना है पहले 0.1 जब हमारा जब हमें X is equals to 0.1 हमारा Y का value क्या होगा 0.1 पे देखिए X की जब हम लोग क्या रखेंगे 0.1 प्लस 0.1 का cube divided by 3 प्लस 0.1 raised to 5 upon 15 plus dot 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 इसका हम लोग क्या निकालते हैं solution निकालते हैं यह जो हमारा होगा यह हमारा first answer होगा हमें जैसे की हमारा increment देखे होंगे 0.1 है और हमें value कहां तक चीए 0.2 तक X का value अगर आपने question देखा होगा तो 0.2 तक चीए तो 0.1 को फिर से एक बार और increment करना पड़ेगा तो 0.1 से क्या हो जाएगा 0.2 हो जाएगा तो चलिए इसका solution करते हैं तो इसका solution करने हम लोग क्या काम करेंगे कैसी में इसका substitute करके solve करते हैं तो देखे 0.1 प्लस अगर हम लोग करें 0.1 का क्यूब रूट चीए सिफ्ट अगर एक सिफ्ट इंडू एक स्क्वेर का बटन दबाएंगे तो क्यूब रूट हो जाता है divided by क्या है हमारा 3 प्लस divided by 0.1 raised 2 है पर देख सकते हैं minus में रहा plus में रहा लिख सकते हैं easily divided by 15 हमारा value क्या है हमारा answer रहा है देखिए हमें fourth order तक हमें चाहिए fourth decimal तक चाहिए y change होता रहता है x के विजए से इसलिए हम लोग y का value निकाले है तो चलिए आगे निकालते हैं अगर हम लोग increment कर दिए अगर हमारा x का value अभी हमारा क्या हो गया 0.2 हो गया तो हमें क्या लिखना है 0.2 y add 0.2 पर क्या हो जाएगा तो हमारा यहां पर क्या हो जाएगा 0.1 की 0.1 नहीं आएगा 0.2 आएगा divided by 15 plus dot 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 हमारा increment है तो चलिए इसका value calcimate substitute करके solve करते हैं देखिए अभी हम लोग फिट से उसे erase पूरा erase करके लिखेंगे तो हमारा time जाता है इसलिए 0.1 की चिके पर back करेंगे आप 2 लिखतेंगे जहाँ पर 0.1 है वहाँ पर 0.2 कर देना है देखिए 0.1 था जो हाँ पर 0.2 हो गया है तो हमारा solution क्या मिला हमें देखिए sd करेंगे तो आपको point में मिल जाएगा point में हमारा solution क्या है 0.2026 point के बाद 4 decimal तक हमारा answer मिल गया है जब हम लोग solve करेंगे तो tailor series का इस chapter में अगर आपको कोई भी tailor series का समाया तो आपको इसी तरीके से करना है thank you please आप इस वीडियो को like करें share करें and subscribe परें thank you